हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड, आज मैं दिखाने वाला हूं कि खजूर का पेड़ कैसे लगाया जाता है। ये अक्सर यहाँ पे पेड़ ही लगाया जाता है, क्योंकि पेड़ लगाएंगे ये लोग तो बहुत जल्दी फल आना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे कहीं कहीं खजूर का बीज भी लगाया जाता है, तो बीज लगाने में बहुत टाइम लग जाता है, फल आने में करीबन पाँच छः साल लग जाता है। और ये लोग जब पेड़ काट करके लगाते हैं तो बहुत जल्दी फल आना स्टार्ट हो जाता है। तो चलिए आपको दिखाता हूँ कि कैसे लगाते हैं लोग, और एक दो साल में फल आना भी स्टार्ट हो जाता है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये देखिए, ये तो सब पहले का लगाया हुआ है, ये तीन चार चार साल तकरीबन हो गया है। और ये देखिए फल आना स्टार्ट भी हो गया है। और जो छोटा पेड़ है उसको कैसे लगाया जाता है तो हम आपको दिखा दें। ये देखिए, पहले ये दो साल हुआ है, ये देखिए दो साल हुआ है, इतना बढ़िया हो गया। और ये लोग कैसे लगाते हैं वो भी हम आपको दिखाते हैं। जैसे मान लीजिए ये पेड़ बड़ा हो गया है, थोड़ा बड़ा हो गया है, और इसमें से ये जो छोटा पेड़ नीचे निकला हुआ है बच्चा टाइप का, तो इसको ये लोग इधर से मिट्टी हटाएंगे, इधर से साइड साइड से मिट्टी हटाएंगे, और मिट्टी हटाने के बाद इसको खोद करके और काट करके इसको निकालेंगे। तो इसमें थोड़ा जड़ भी निकल जाता है, थोड़ा जड़ निकल जाएगा और इधर ऊपर से इसको काट दिया जाता है। ऊपर से काटने के बाद इसको ये पेड़ अकेले बचेगा। उसके बाद ये देखिए, ये भी एक बच्चा निकल रहा है इधर छोटा सा, इसको भी जब बड़ा हो जाएगा तो इसको भी काट देंगे सब। इधर भी निकला हुआ है, एक पेड़ में ज़्यादा निकल जाता है, तकरीबन आठ आठ दस दस निकल जाता है। यहाँ पे दिखा दें हम आपको एक, यहाँ देखिए इस पेड़ में बहुत ज़्यादा था, अभी एक दो तीन चार पाँच बचा है, और जिसमें से तीन दो इधर से निकाल लिया गया है। देखिए अभी तकरीबन तकरीबन ज़्यादा नहीं, वही पाँच छः दिन हो रहा है, इधर से खोद करके निकाला गया है दो इसके बच्चे को, और इसका भाई लेकर के गया है। और इसको चलिए दिखाते किस तरह से लगाया गया है। और बहुत जल्दी तैयार हो जाता है, एक से दो साल में फल भी आना स्टार्ट हो जाता है फ्रेंड। ये भी देखिए, ये भी एक बच्चा ही था, काट करके लगाया गया है, तो इसको अभी डेढ़ साल हुआ है, ज़्यादा नहीं हुआ है। ये देखिए कितना बढ़िया, अगले साल ये फल आना स्टार्ट हो जाएगा। और ये देखिए, ये हमारे आने के बाद अभी नया नया लगाया गया है, तो इसको चारों तरफ से ये जो बोरी है, बोरी से बांध रखे हैं ये, ये लोग बंधवा रखे हैं ताकि इसको धूप ना लगे ज़्यादा। और यहाँ देखिए, अभी हमारे ख्याल से अगले साल ये भी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। और एक ये देखिए, ये तकरीबन साल भर हुआ है, तो ये तो सूखने वाला था। हमारा कफील बोल रहा था कि इसको अब निकाल दो, निकाल के फेंक दो, ये होगा नहीं। तो मैं देखा पतला से निकल रहा था अंदर, मैं बोला नहीं हो जाएगा। यहाँ देखिए अभी ये निकलना स्टार्ट हो गया है, ये भी अगले साल थोड़ा बड़ा होने लगेगा।
तो फ्रेंड ये वीडियो
वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक करें, और अच्छा ना लगा हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं फ्रेंड। और हमारे चैनल पे जो भी वीडियो आपको मिलेगा मजरा से रिलेटेड ही मिलेगा, और हम मजरा में रहते हैं, मजरा से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं। अगर जो भाई लोग आना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि यहाँ क्या क्या काम कैसे होता है, तो हमारी वीडियो देख सकते हैं, बहुत सारा वीडियो है और उसमें मजरा से रिलेटेड ही बताए हैं सब। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्रेंड लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.